Hello friends, welcome you all on YourPedia Education. So friends, जैसे आपको पता है हम आपके लिए अपडेट्स, जो भी स्कॉलरशिप आई हैं, कौन से फॉर्म्स आउट हुए हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन YourPedia के ऊपर आपको देते हैं। ओके, तो अगर आप चाहते हैं कि रेगुलर आपको अपडेट्स मिलते रहे एंड जो एडमिशन सभी स्टार्ट होंगे आई के अंदर, एन आई टीज़ के अंदर, C C M T, C O A P, जो भी प्रोसेस है पूरा, तो भी आप YourPedia channel को SUBSCRIBE कर लो। ओके, सो दैट आपका कोई फॉर्म मिस ना हो। एंड आज का जो वीडियो है basically ministry of science and technology ने एक स्कॉलरशिप और we can say fellowship scheme निकाली है, जिसको उसने बोला है Swarna Jayanti fellowship scheme. Okay, and ये जो फेलोशिप है फाइव ईयर के लिए दी जाती है एंड इसके बारे में डिटेल्स हम लोग देख लेते हैं। सो, यहाँ पे आप इसके बारे में पूरा देख सकते हैं कि कौन सा यहाँ पे ये इसका वी कैन से इंट्रोडक्शन है। ओके, ये research and development scientist specific okay दिया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं the fellowships are scientist specific not institute specific. Okay, now the award consists of fellowship of rupees 20,000 per month in addition to the salary drawn from the parent institute for a period of 5 years. The fellows selected along with their projects will be considered for funding by the Science and Engineering Research Board SERB as per SERB norms. Okay, now duration 5 year. Okay, and कौन-कौन से प्रोजेक्ट हैं उसकी लिस्ट आप देख सकते हैं। ये ईयर वाइज प्रोजेक्ट जो थे जिसको मिली थी उसकी लिस्ट देख सकते हैं एंड इसका एडवर्टाइजमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं एंड कहाँ पे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आप देखोगे the fellowship is open to Indian nationals having regular position in recognised Indian academic research organisation. The applicant should possess PhD in science, engineering, medicine and should not be drawn fellowship from any other basically government of India scheme. Okay, तो अगर आपके पास पीएचडी है then you can apply for this. Okay, now यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका लास्ट डेट है जो सबमिशन का थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च है यहाँ पे। तो इसके बारे में जो वेबसाइट के ऊपर जाके आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था फ्रेंड्स इसके बारे में अपडेट्स। तो आप देख सकते हैं YourPedia के ऊपर आपको अगर आपने बीटेक किया है तो भी आपको अपडेट्स मिलते हैं, एमटेक किया तो भी आपको अपडेट्स मिलते हैं, अगर आपने पीएचडी किया है तो भी आपको अपडेट्स मिलते हैं। तो इसको basically we can say subscribe कर लो एंड bell icon जरूर प्रेस कर लो सो दैट आपका कोई अपडेट है मिस ना हो। So thank you very much friend.